कि अज़िए विडियो है हमारी इस फिजिक्टी प्लेटिस्टी के लिए बनानी है ज़िए स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नुमर्बन से टॉपिक वाइस जैसे आपको बताया है कि टॉपिक के इंपोर्टन कोश्चन उसके आपको जोए विडियो के डिस्क्रिप्शन में पीडिये प्रवाइड कर देगा था कि आप लोग साथ साथ अप्रेटिस कर सकें लें जारम चैटर मन से स्टार्ट ने चैटर मन का सबसे पहला हमारा पास टॉपिक यहां पर आता है कि वाट इस फिजिक्स का वाट इस फिजिक्स अगर हम यहां पड़े जो कहां लेख रख है वो है Almighty Allah created this universe billions of years ago with a single word V and at once it came into being he conducted several principles and laws into it to sustain its function now from the day of their creation every particle of the universe is following these laws these laws are known as the laws of nature इसका मन्तब क्या है कि हमारे परवर्दिगार ने इस दुनिया को जब बनाया था तो जैसा कि बताया जाते कि अल्लापाक ने इस दुनिया को कुन का लफ्स कहकर create यहां कुन का नहसे लफ्स नहीं बनाया और यह दुनिया की तखलीक हुई यहां पर भी एई है, आर्माइटी लग क्रियेटे इस यूनिवर्स बिलियन्स ओफ एर्स अगो विज़ सिंगल विट भी कि अल्ला ताला ने इस दुनिया को आज से कई हजारों करोडों साल पहले बनाया था एक लफ्स के कहने पर, यानि एक लफ्स अल्ला ताला ने फरमाय था, पुन जिसकी वज़ा से यह दुनिया पूरी क्रियेट हुई और जो है इस लफ्स के वोड़ते इस लफ्स के फरमाते ही दुनिया क्या है अपनी वजूद में आपी इस दुनिया को काइम रखने के लिए इसका निजान चलाने के लिए जो है अल्ला ताला ने कुछ ऐसे प्रिंसिपल, कुछ ऐसी चीजे बनाई थी, यानि कुछ ऐसे लौज, कुछ ऐसे कानून बनाए थे इस काइनाद के जिने हम कहते हैं लौज ओफ नेचर उस दिन से जोसे यह दुनिया बनी थी और आज तक हम लोग उन लौज को फॉलो कर रहे हैं उन उन्ही लौज को जो मैंने आपको बता है कि लौज ओफ निचर आ जाते हैं, यानि कुद्रत के कानून अगर हम आप लोगों को बेसिक समझें तो फीजिक्स इन्ही लौज के अंदर यानि जिन्हीं आप कहते हैं लुकुद्रत के कानून इन्ही loss के अंदर कुछ ऐसा ढूंडना जो कि आज तक ना ढूंड सके हो याईनि कि किसी को मुझे बताना हो कि या फिजिक की से कहते हैं तो मैं कहूंगा यार discovering the undiscovered best explanation है physics की discovering the undiscovered याईनि आप वो ढूंड रहे हो आप वो किसी को बता रहे हो वो जो already नहीं जानता काइनात के अवाले से loss के अवाले से gravity के अवाले से mass के अवाले से weight के अवाले से कितनी चीज़ें है ना तो यहाँ पर जो definition लिख रखी है physics की अब हम लोग वो पढ़ेंगे जो कि आप लोगों को notes के अवाले से भी बताया जाके है physics से अंदर more deeply इतना अंदर जाने से पहले हम लोग पहले क्या देखेंगे physics क्या है physics है यहां में लिखावे derived from a geek word derived from a geek word psychos psychos यह से physikos जो भी आप पढ़ लो meaning natural यानि physikos नाम के लब से निकला है physics का जो लब है physikos का geek meaning है natural यानि physics क्या है physics के natural देखेंगे laws of nature से related है यह जितनी चीज़े naturally exist कर रही है जो Allah तरह ने इस काइनात में बना रखी है Allah तरह ने इस काइनात में तखलीक कर रखी है उनके उपर work up कर रहा हमारा physics के अंदर आते है और physics Greek word है psychos से निकला हुआ है physikos से निकला हुआ clear now it is defined as a branch of science that deals with the interaction of matter and energy अब जो है modern definition के एसाफ से हम लोग physics को कैसे define करेंगे क्या physics is a branch of science that deals with the interaction of matter and energy यानि science की एक ऐसी branch जो के क्या करती है हमारे जो matter है matter को हम लोग अमोवन दौर में कहता है मादा कह सकते है clear और energy यानि इन दोनों के interaction से यानि ये दोनों आपस में किस तरीके से react करते हैं इनका आपस में किस तरीके से interaction होता है ये लोग आपस में react करने में किस तरीके की fundamental concept सामने आता है हमारे किस तरीके के reactions होता है किस तरीके की property changes होता है हमारे पास matter और energy के react करने पर उनको जब हमें study करने जाते हैं तो यार यह फिजिक्स निकल गया दिए और फिजिक्स बहुत डीफ सब्जेक्ट है यार फिजिक्स बहुत सब्जेक्ट है इसकी काफी सरी ब्रांचे है तो यहां तक हमारा पैर फिजिक्स का जो चुब है यहां पहला पहला टॉपिक्स नौर्मल सी टीफिनिशन देप्सिक्स अचिसलिंशन अच्ट यह अगर आपको कुई करे तो वह इतनी सी इसकी डेपिनिशन और फिजिक् जहां आपका मास क का सबसेप्ट है जहां था का सबसेप्ट है बेसिकली what is energy? इस बट कुछ इस फिजिक्स जहां energy की discussion हो रही हो जहां energy का topic discuss हो रहा हो वहां physics लगे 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 की वहाँ physics discuss होगी ही होगी clear है तो यह था हमारे what is physics बार बार निम्हारी इस वीडियो को शेर करें और आपने दोस्तों को और अपने जितने भी आप लोगों के अधिया उन्होंगों तक इस वीडियो को पचाहें हैं लास्ट वीडियो दब फॉलो को रहें और उनके भी फीजिक्स से कॉंसेप्ट बहुत क्लियर हो सकें वो बहुत अच्छे तरीके से जो है फीजिक्स हो पढ़ सकें अगली वीडियो के लिए जुड़े रहें तर तक के लिए सीया बाई